नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। विधानसभा की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित। Bihar का शिक्षा विभाग होने जा रहा online. Bihar के 530 बेरोजगारों के लिए रोजगार का सुनहरा अवसर। महागठबंधन में मचे घमासान पर सीएम नीतीश का बयान। रोहित शर्मा को लेकर सुनील गावस्कर का बयान। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। विधानसभा की कार्यवाही कल तक के लिए स्थगित। आज से बिहार विधानमंडल के मानसून सत्र की शुरुआत हो चुकी है। बता दें कि आज के सदन की कार्यवाही की शुरुआत राष्ट्रगान के साथ हुई। वहीं इस दौरान सदन में प्रथम अनुपूरक व्यय विवरणी पेश किया गया और फिर शोक संदेश के साथ सदन की कार्यवाही को कल तक के लिए स्थगित कर दिया गया। बता दें कार्यवाही के पहले दिन यानी कि आज अध्यक्ष अवध बिहारी चौधरी के द्वारा अपनी बात कही गई। वहीं स्पीकर के द्वारा आज अध्यासी सदस्यों के नाम का ऐलान किया गया और फिर विधानसभा सचिव के द्वारा सदन में होने वाली विधायी कार्यों की जानकारी दी गई। इसी बीच बीजेपी की ओर से सदन में नारेबाजी की जाने लगी। बता दें कि पहले दिन की कार्यवाही चौदह मिनट तक चली। Bihar का शिक्षा विभाग होने जा रहा online. बहुत जल्द ही शिक्षा विभाग और उसके निदेशालयों का कामकाज डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आने वाला है, जिसके बाद न केवल सभी काम online होंगे बल्कि उस पर अफसर की निगरानी भी होगी। बता दें कि सभी प्रक्रिया online होने के बाद बस एक क्लिक से किसी भी मामले से संबंधित फाइल कंप्यूटर की स्क्रीन पर होगी। वहीं संबंधित सेक्शन की फाइलों का एक पासवर्ड भी दिया जाएगा। बता दें कि शिक्षा विभाग के सभी निदेशालय जल्द ही ई ऑफिस में तब्दील होने जा रहे हैं। इसके लिए फाइलों से संबंधित सभी दस्तावेजों की स्कैनिंग का काम अपने अंतिम दौर में है। मालूम हो कि अब तक तीन लाख से अधिक पेजों की स्कैनिंग कराई जा चुकी है। इसके लिए बाकायदा एक एजेंसी का चयन किया गया है। वहीं online और कागजों की स्कैनिंग के लिए सभी तरह के लिपिक और फाइलों का कामकाजी निपटाने वाले पदाधिकारियों की ट्रेनिंग भी जारी है। Sawan की पहली सोमवारी पर शिवालयों में भक्तों की लगी कतार। 4 जुलाई से Sawan की शुरुआत हो चुकी है। वहीं आज यानी कि 10 जुलाई को Sawan का पहला सोमवार है। बता दें कि इस पूरे महीने में हर दिन भगवान शिव की पूजा की जाती है। ऐसा माना जाता है कि Sawan का महीना भगवान शिव का महीना होता है। ऐसे में आज Sawan के पहले दिन छोटे बड़े सभी शिवालयों में भक्तों की कतार लगी रही। कई जगहों पर एक दिन पहले या रविवार की रात को ही श्रद्धालुओं के द्वारा नदियों से जल लेकर पैदल जाकर शिवालयों में सोमवार को जल चढ़ाया गया और भगवान शिव की पूजा की गई। बता दें कि इस बार Sawan में कुल आठ सोमवार होने वाले हैं, जो कि 10 जुलाई यानी कि आज, 17 जुलाई, 24 जुलाई, 31 जुलाई, 7 अगस्त, 14 अगस्त, 21 अगस्त और 28 अगस्त है। हालांकि इस बीच मलमास 18 जुलाई से आरंभ होकर 16 अगस्त तक रहेगा। ऐसे में इन दिनों में पड़ने वाले सोमवार व्रत मान्य नहीं होंगे। Bihar के 190 पैक्सों में खुलेंगे जन औषधि केंद्र। Bihar के 190 पैक्सों में जन औषधि केंद्र खोले जाने वाले हैं। इसके लिए सहकारिता विभाग की ओर से राज्य के प्रत्येक जिलों से प्रस्ताव मांगे गए हैं। बता दें कि इसके पहले चरण के तहत हर एक जिले से पांच पैक्स का चयन किया जा रहा है, जहां औषधि केंद्र खोले जाएंगे। मालूम हो कि औषधि केंद्र खोलने के लिए कुछ पात्रता भी तय किए गए हैं, जिसके अंतर्गत पैक्सों को बी फार्मा या डी फार्मा डिग्रीधारी युवाओं को नियुक्ति करनी होगी। इसके साथ ही जन औषधि केंद्र खोलने के लिए आवेदक के पास न्यूनतम एक 20 वर्ग फुट की जगह होना भी अनिवार्य है। मालूम हो कि Janaushadhi केंद्र खुलने से पैक्सों की आय में बढ़ोतरी होगी और साथ ही रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। इसके अलावा ग्रामीण इलाकों में भी लोगों को सस्ती दवा मिल सकेगी। Bihar के 530 बेरोजगारों के लिए रोजगार का सुनहरा अवसर। अगर आप भी बेरोजगार हैं और रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। दरअसल 12 जुलाई औरंगाबाद जिले के टाउन इंटर स्कूल समीप स्थित डीआरसीसी परिसर में रोजगार कैंप का आयोजन किया जाएगा। बता दें कि इस रोजगार कैंप में 530 युवाओं का चयन किया जाएगा। मालूम हो कि इसका आयोजन जिला नियोजनालय के तत्वावधान में किया जा रहा है। इस रोजगार कैंप की शुरुआत सुबह 10 बजे से होने वाली है, जो कि शाम 4 बजे तक चलेगी। इस रोजगार कैंप में आठवीं पास से लेकर बीटेक प्लस आईटीआई पास युवाओं का चयन किया जाएगा। वहीं रोजगार के लिए आयु सीमा 18 से 35 साल निर्धारित की गई है। इस रोजगार कैंप को लेकर जिला नियोजन पदाधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि रोजगार मेला में भाग लेने के लिए जिला नियोजनालय में निबंधन जरूरी है। ऐसे में जिन लोगों ने निबंधन नहीं कराया वह जल्द से जल्द अपना निबंधन करा ले। आज से शिक्षक अभ्यर्थियों के आंदोलन की शुरुआत। आज यानी कि 10 जुलाई से शिक्षक नियमावली 2023 को लेकर राज्य भर के शिक्षक अभ्यर्थियों के द्वारा आंदोलन की शुरुआत की गई है। बता दें कि आज से आंदोलन की शुरुआत गर्दनी बाग के धरना स्थल से की जाएगी। Bihar राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रदीप कुमार पप्पू के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि इस आंदोलन में राज्य के तीस जिलों से हजारों की संख्या में अभ्यर्थी जुड़े हैं। वहीं अब ये तमाम शिक्षक अभ्यर्थी कल यानी कि ग्यारह जुलाई को Bihar राज्य माध्यमिक शिक्षक संघ के आह्वान पर Bihar की राजधानी Patna में सुबह के समय विधायकों के आवास का घेराव करेंगे और साथ ही विधानसभा का भी घेराव करेंगे। इन सब के अलावा तेरह जुलाई को बीजेपी शिक्षकों के पक्ष में गांधी मैदान से विधानसभा तक मार्च करेगी। मालूम हो कि Bihar के शिक्षक अभ्यर्थियों की यह मांग है कि उन्हें बिना किसी शर्त के राज्यकर्मी का दर्जा मिले। पानी का संकट दूर करने को लेकर पठारी क्षेत्रों में बने छह garland trench. Bihar के पठारी और पहाड़ी क्षेत्रों में पानी की समस्या को दूर करने के लिए लघु जल संसाधन विभाग की ओर से लगभग 80 करोड़ रुपए की लागत से 5 से 7 एकड़ क्षेत्रफल में 40 जगहों पर garland ट्रेंच के निर्माण की योजना बनाई गई है, जिसमें लगभग बासठ लाख घन मीटर पानी का संचय किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन ट्रेंच के निर्माण को लेकर अब तक इकतीस जगहों पर स्वीकृति मिल चुकी है, जिसमें से छह जगहों पर इस ट्रेंच का निर्माण पूरा हो चुका है, जिनमें बांका के फुल्ली डूमर प्रखंड के बहिरा मौजा, बौंसी प्रखंड के सांगा पंचायत, छत्रपाल पंचायत के कोकड़ी तरी गांव, पहाड़पुर, Gaya के खिजर सराय प्रखंड के हथियामा, Gaya के कोरवा नादरा के नाम शामिल है। इन स्थानों पर बने ट्रेंच में 20 लाख घन मीटर पानी को एकत्र करने की व्यवस्था है और इससे 450 किसानों को सीधे फायदा मिल रहा। Patna, Bhagalpur और Gaya में यूनिट लगाने को लेकर मिली वित्तीय मंजूरी। निवेश प्रोत्साहन परिषद के द्वारा Bihar के विभिन्न औद्योगिक क्षेत्रों में दो करोड़ से अधिक के 19 निवेश प्रस्तावों को लेकर वित्तीय क्लियरेंस दे दी गई है, जिसमें सबसे ज्यादा निवेश खाद्य प्रसंस्करण और हेल्थ सेक्टर के लिए है। बता दें कि जिन जगहों पर निवेश करने के लिए वित्तीय क्लियरेंस दिए गए हैं उनमें Bihar की राजधानी Patna के दनियावा में चिप्स और स्नैक्स के लिए छियासठ दशमलव नौ करोड़ रुपए का निवेश प्रस्ताव। वैशाली जिले के हाजीपुर औद्योगिक क्षेत्र में नमकीन कुरकुरे पोटैटो चिप्स के लिए अड़तीस दशमलव छह एक करोड़ रुपए का निवेश प्रस्ताव। Bhagalpur बरारी औद्योगिक क्षेत्र में फ्रूट जूस और सॉफ्ट ड्रिंक के लिए ग्यारह दशमलव एक तीन करोड़ रुपए का निवेश प्रस्ताव। Patna में पाटलिपुत्र औद्योगिक क्षेत्र में स्वीट नमकीन और बेकरी के लिए दस दशमलव तीन चार करोड़ रुपए का प्रस्ताव। Gaya जिले में पोटैटो चिप्स के लिए लगभग दस करोड़ रुपए का प्लांट स्थापित किया जाएगा और बक्सर के ब्रह्मपुत्र क्षेत्र में वर्ल्ड राइस के लिए दस दशमलव आठ छह करोड़ रुपए से अधिक के निवेश प्रस्ताव को मंजूरी मिली है। वहीं अगर हेल्थ सेक्टर की बात करें तो मुजफ्फरपुर के जोरन छपरा में पैंसठ बेड के अस्पताल निर्माण के लिए तेईस दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए और मधुबनी में लहरियागंज में सौ बेड के अस्पताल निर्माण के लिए चार करोड़ से अधिक के निवेश को प्रस्तावित किया गया है। स्कूल छोड़ चुके छात्र मुफ्त में कर पाएंगे मैट्रिक इंटर पास। राज्य के वैसे छात्र जो किसी कारणवश अपनी पढ़ाई बीच में छोड़ चुके हैं, उनके पास मैट्रिक इंटर पास करने का सुनहरा अवसर है। दरअसल अब ऐसे छात्रों को मैट्रिक इंटर की परीक्षा पास कराने का मौका मिलने वाला है। इसको लेकर Bihar शिक्षा परियोजना परिषद की ओर से दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं और परिषद की ओर से पंद्रह से अठारह वर्ष के ऐसे तीन लाख छात्रों को चिन्हित किया गया है, जिन्हें यह सुनहरा अवसर मिलने वाला है। मालूम हो कि इन बच्चों को मैट्रिक और इंटर की परीक्षा Bihar board of open schooling के माध्यम से दिलाई जाएगी, ताकि उन बच्चों को परीक्षा पास करने के बाद एक प्रमाण पत्र मिल सके, जिसका लाभ वह अपने भविष्य में उठा सके। बता दें कि इन परीक्षा को देने में जितने भी खर्च आएंगे वे सभी सरकार के द्वारा उठाए जाएंगे और इसके साथ ही इस परीक्षा के लिए बच्चों को पाठ्यक्रम भी मुहैया कराया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि परिषद की ओर से ऐसे बच्चों का चयन करने के लिए सर्वे करने का निर्देश दिया गया है और फिर उसके आधार पर ही परीक्षा दिलाने के लिए आगे की कार्रवाई की जाएगी। एसडीएम ज्योति मौर्य पर khan sir की कही बात का वीडियो हो रहा वायरल। Bihar की राजधानी Patna के khan sir अपने पढ़ाने के अंदाज को लेकर सोशल मीडिया पर काफी फेमस है। उनकी पढ़ाई से जुड़ी कई ऐसे वीडियो जो वायरल होते रहते हैं। वहीं अब उनका एक और वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें वह एसडीएम ज्योति मौर्य को लेकर कुछ कहते नजर आ रहे हैं। बता दें कि khan sir इस वीडियो में कहते नजर आ रहे हैं कि ज्योति मौर्य और उनके पति आलोक मौर्य के बाद हुए विवाद से उनके कोचिंग से बीपीएससी के बैच के लगभग तिरानवे छात्रों के पतियों के द्वारा उनके पत्नियों के नाम को कटवा दिया गया है। हमने उन्हें समझाया कि यह गलत है, किसी की सजा आप किसी दूसरे को कैसे दे सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन दिनों ज्योति मौर्य और उनके पति आलोक मौर्य के बीच हुए विवाद सोशल मीडिया पर काफी छाए हुए हैं। एक तरफ जहां आलोक मौर्य अपनी पत्नी को पढ़ाने लिखाने का दावा कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर ज्योति मौर्य अपने पति पर दहेज उत्पीड़न और झूठ बोलकर शादी करने का आरोप लगा रही हैं। Bihar के सात विश्वविद्यालयों का हुआ औचक निरीक्षण। शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सात विश्वविद्यालयों का औचक निरीक्षण करते हुए कॉलेज की शैक्षणिक, अकादमिक, वित्तीय और दूसरे पहलुओं पर जानकारियां ली गई और आज इसकी रिपोर्ट टीम के द्वारा मुख्यालय को भेज दी जाएगी। बता दें कि इस दौरान सभी कॉलेजों के अधिकारी टीम के पहुंचने के बाद सचेत में है। मालूम हो कि मिली जानकारी के अनुसार जिन कॉलेजों का टीम के द्वारा निरीक्षण किया गया है उनमें बी एन एम यू के अंगीभूत college, M L T college Saharsa और संबद्ध कॉलेज इवनिंग कॉलेज सहरसा है। बी आर ए बी यू के आर सी कॉलेज सकरा और संबद्ध कॉलेज वीरचंद पटेल स्मारक कॉलेज वैशाली, जे पी यू विश्वविद्यालय के P N college Parsa, L N M U के D B कॉलेज नरहन और नागेंद्र झा महिला college Darbhanga, BRB college Samastipur, MUVV के एसएनएस कॉलेज टेकारी Gaya और महिला महाविद्यालय दाऊदनगर औरंगाबाद, पीपीयू के एएन कॉलेज और द्वारिका नाथ कॉलेज मसौढ़ी, टीएमबीयू के जीबी कॉलेज नवगछिया और शारदा झुंझुनवाला महिला कॉलेज Bhagalpur और वीकेएसयू के जीजे कॉलेज आरा और तापेश्वर सिंह इंदू महिला कॉलेज भोजपुर के नाम शामिल हैं। महागठबंधन में मचे घमासान पर सीएम नीतीश का बयान। आज से बिहार विधानमंडल के मानसून सत्र की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में सत्र के शुरू होने से पहले Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वन एवं पर्यावरण विभाग के कार्यक्रम में शामिल होने के लिए सचिवालय पहुंचे, जहां उन्होंने वृक्षारोपण कार्यक्रम की शुरुआत की और कहा कि पूरे राज्य में दो महीने के भीतर चार करोड़ से अधिक वृक्षारोपण का लक्ष्य रखा गया है। उन्होंने कहा कि राज्य में आबादी के हिसाब से वृक्षारोपण होना चाहिए। पहले कहीं पेड़ दिखता था और अब सब जगह दिखता है। इस पर और ज्यादा काम किया जा रहा, हर स्तर पर काम किया जा रहा है। वहीं इस दौरान जब उनसे महागठबंधन में मचे घमासान को लेकर सवाल पूछा गया तो वो इस सवाल से बचते नजर आए। उन्होंने कहा कि आप लोग पर तो एक ही पार्टी का कब्जा हो गया है, छोड़िए ना। बेटे के खिलाफ चार्जशीट मामले पर बचाव में उतरी Rabri Devi. बिहार विधानमंडल के मानसून सत्र के पहले दिन कुछ देर कार्यवाही चलने के बाद कल तक के लिए स्थगित कर दी गई। वहीं इसके बाद Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री Rabri Devi के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए अपने बेटे यानी कि Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के खिलाफ हुए चार्जशीट को लेकर उनका बचाव करते नजर आए। उन्होंने तेजस्वी यादव के इस्तीफे की मांग को लेकर बीजेपी के द्वारा किए जा रहे प्रदर्शन पर कहा कि विपक्षी दल तो मांग करेगा ही और उनको क्या लेना देना है। उन्होंने कहा कि एक ही केस में बार बार चार्जशीट दाखिल करना कहाँ से उचित है। भारत सरकार हम लोगों के साथ जबरदस्ती कर रही है। जो भी केंद्र के खिलाफ बोलेगा उनके पीछे ईडी और सीबीआई लगा देगा, चार्जशीट लगा देंगे। केंद्र सरकार का बस यही काम बाकी रह गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शासनकाल में कोई विकास का काम नहीं किया गया। अब तक गरीबों को पंद्रह लाख रुपए नहीं मिले, हर साल दो करोड़ रोजगार नहीं मिले। वे सिर्फ अपनी पार्टी के विकास कर रहे हैं। उनके कार्यालय मॉल की तरह नजर आते हैं। कर्मचारी पेंशन योजना के तहत High Pension हेतु आवेदन की अंतिम तिथि। कर्मचारी पेंशन योजना के तहत High Pension के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 11 जुलाई है। ऐसे में अंतिम तिथि खत्म होने के बाद आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। मालूम हो कि दस्तावेजों के कारण High Pension के लिए बहुत से पात्र सदस्य online आवेदन प्रक्रिया से जूझ रहे हैं। दरअसल आवेदन करते वक्त आवेदक को कई दस्तावेज अपलोड करने की जरूरत होती है, जिसे आप बड़े ही आसान तरीके से कर सकते हैं। मालूम हो कि High Pension की डेडलाइन कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के द्वारा छब्बीस जून दो हज़ार तेईस से बढ़ाकर ग्यारह जुलाई दो हज़ार तेईस तक कर दी गई थी, लेकिन तीस सितंबर तक एम्प्लॉयर्स को सैलरी और अन्य डिटेल जमा करने का समय दिया गया है। ऐसे में अगर आप ग्यारह जुलाई यानी कि कल तक आवेदन नहीं करते हैं तो आपके हाथों से High Pension चुनने का विकल्प जा सकता है।
रोहित शर्मा को लेकर सुनील गावस्कर का बयान। आईसीसी टूर्नामेंट्स टी ट्वेंटी विश्व कप और टेस्ट क्रिकेट में रोहित शर्मा की कप्तानी को देखकर भारतीय टीम के पूर्व बल्लेबाज सुनील गावस्कर कुछ खास प्रभावित नहीं हुए। बता दें कि सुनील गावस्कर के द्वारा एक इवेंट के दौरान रोहित शर्मा की कप्तानी को लेकर अपना बयान देते हुए कहा गया कि मैंने रोहित से ज्यादा की उम्मीद करी थी। भारत की सरजमी पर बात अलग है, लेकिन विदेशी धरती पर अच्छा प्रदर्शन करना असली टेस्ट होता है, जहां पर रोहित ने काफी निराश किया है। आईपीएल का इतना अनुभव, सौ से ज्यादा मैचों में कप्तानी और आईपीएल में खेलने वाले बेस्ट प्लेयर्स के होने के बावजूद रोहित की कैप्टनसी में टीम टी ट्वेंटी में भी फाइनल तक नहीं पहुंच सकी, जो काफी निराशाजनक है। उनको सवाल पूछने चाहिए, आपने पहले फील्डिंग करने का फैसला क्यों लिया? ठीक है, टॉस के समय पर बताया कि ओवर कास्ट कंडीशंस को देखते हुए यह फैसला लिया गया। इसके बाद अगला सवाल पूछा जाना चाहिए, क्या आपको ट्रेविस हेड की शॉर्ट बॉल के खिलाफ कमजोरी का नहीं पता था? क्यों बाउंसर का इस्तेमाल तब किया गया जब वह अस्सी पर पहुंच चुके थे? आपको पता था कि जब हेड बल्लेबाजी करने आए तो कमेंट्री बॉक्स में रिकी पॉन्टिंग बोल रहे थे कि उनके खिलाफ बाउंसर का इस्तेमाल कीजिए। हर किसी को इस बात का पता था, लेकिन हमने कोशिश ही नहीं की। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है वैद्यनाथ ठाकुर, रंजीत मिश्रा, रवि कुमार राम, मोटू रंगीला, रोशनी खातून, मृत्युंजय कुमार, नुन्नू गोलू कुमार, बाबूलाल मरांडी, बद्री कुमार, राजकिशोर महतो, मोहम्मद सकीर हुसैन, प्रताप मंडल, रविशंकर, कुश कुमार यादव, अनुज कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में Sawan के पहले सोमवारी में किस तरह का माहौल रहा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।